भारत के केरल में मंकीपॉक्स का पहला मामला सामने आया है। केरल के स्वास्थ्य मंत्री वीना जार्ज ने न्यूज एजेंसी ANI से बताया कि कुछ दिन पहले पीड़ित शख्स यूएई गया था। वहां से आने के बाद ही उसके अंदर मंकीपॉक्स के लक्षण दिखे। उसका टेस्ट करवाया गया तो वो पॉजिटिव निकला। उन्होंने कहा कि उनके नज़दीकी संपर्कों की भी पहचान की गई है, जिनमें उनके पिता, मां, एक टैक्सी चालक, एक ऑटो चालक और बगल की सीटों के 11 साथी यात्री शामिल हैं। केस सामने आने के बाद केंद्र सरकार ने राज्य की सहायता के लिए एक टीम भेजी है, जिसमें राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र एनसीडीसी के विशेषज्ञ शामिल हैं। इससे पहले दिन में केंद्र सरकार ने राज्यों को सावधानी बरतने के लिए लिखा था। अफ्रीका के बाहर मंकीपॉक्स के मामले शायद ही कभी रिपोर्ट किया गया था। सरकार ने मई में इसे लेकर दिशा निर्देश जारी किए थे। मंकीपॉक्स एक वायरस है जो एक विशिष्ट उबर चकत्ते के अलावा बुखार के लक्षणों का कारण बनता है। ये आमतौर पर हल्का होता है। इसके दो मुख्य प्रकार बताए गए हैं। एक है कॉन्गो स्ट्रेन जो अधिक गंभीर है, इसमें 10 प्रतिशत तक रोगियों की मृत्यु का कारण बनता है। वहीं पश्चिम अफ्रीकी नस्ल जिसकी मृत्यु दर लगभग एक प्रतिशत है। दो महीने पहले मंकीपॉक्स के कुछ मामलों के बाद वैज्ञानिक चिंतित थे। ये ज़्यादातर अफ्रीका के पश्चिमी और मध्य क्षेत्रों में होते हैं। यूनाइटेड किंगडम, पुर्तगाल और स्पेन में ज़्यादातर इसके मामले रिपोर्ट किए गए थे। बता दें कि हू ने कुछ दिन पहले ही एक बैठक के बाद कहा था कि मंकीपॉक्स फिलहाल अंतर्राष्ट्रीय चिंता का सबब नहीं है। दरअसल WHO के महानिदेशक इस बीमारी को लेकर आईएचआर आपातकालीन समिति द्वारा दी गई सलाह से सहमत नजर आ रहे हैं। ऐसे में फिलहाल मंकीपॉक्स अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चिंता का विषय नहीं है। हालांकि WHO के महानिदेशक टेड्रोस एडनाम घेब्रेयेसस ने मंकीपॉक्स को लेकर अपनी चिंता जरूर जाहिर की थी। टेड्रोस एडनाम घेब्रेयेसस ने कहा कि मंकीपॉक्स वायरस के आगे प्रसार को रोकने के लिए फौरन हरकत में आने की जरूरत है। पश्चिम और मध्य अफ्रीकी देशों के बाहर मई की शुरुआत से मंकीपॉक्स के मामलों में बढ़ोतरी देखने को मिली थी। ज्यादातर नए मामले पश्चिमी यूरोप में सामने आए हैं। टेड्रोस ने कहा था कि आपातकालीन समिति ने मौजूदा प्रकोप के पैमाने और गति के बारे में गंभीर चिंताओं को साझा किया। News desk report, Asom Aditya.